Hello children, hello all of you. Today we will going to start chapter 7. Okay, ये आपकी RBSE Class-5 English का सेवन्थ चैप्टर है। Name of this chapter Who Will Play With Me. ठीक है, हु विल प्ले, हु मतलब कौन, ठीक है, प्ले मतलब खेलेगा, ठीक है, विल फ्यूचर के लिए यूज करते हैं, तो कौन खेलेगा, विद मतलब साथ में, मी मतलब मेरे। ओके, तो मेरे साथ कौन खेलेगा। नेम क्या है इस चैप्टर का, Who Will Play With Me, मेरे साथ कौन खेलेगा। ठीक है, इस चैप्टर का ये फर्स्ट पार्ट है, जो फर्स्ट पार्ट में हम इसकी स्टोरी को डिस्कस करेंगे और ये स्टार्टिंग में जो आपको दो क्वेश्चन दिए हैं इसके आंसर करेंगे। ठीक है, और इसके सेकंड पार्ट में हम इसके क्वेश्चन आंसर और एक्टिविटी को कंप्लीट करेंगे। तो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। आप फर्स्ट पार्ट पहले जरूर देखना, उसके बाद सेकंड देखोगे तो आपको इसकी क्वेश्चन आंसर और एक्टिविटी अच्छे से समझ में भी आएंगी और याद भी हो जाएंगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। ठीक है, सब्सक्राइब जब आप करेंगे तो बेल की बटन भी प्रेस कर लेना, उसे भी हिट कर लेना ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। ओके, तो फर्स्ट आपसे पूछा गया यहाँ पे, what do you like more, आपको क्या चीज़ ज़्यादा पसंद है। ठीक है, व्हाट मतलब क्या, डू यू लाइक, लाइक का मतलब पसंद होता है, मोर मतलब ज़्यादा। ठीक है, आपको कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद है, टू स्टडी, आपको पढ़ाई करना ज़्यादा पसंद है, या फिर टू प्ले, या फिर आपको खेलना पसंद है। तो ये बात तो आप ही बताएंगे कि आपको क्या चीज़ ज़्यादा पसंद है, आप खेलना ज़्यादा पसंद करते हैं क्या, या फिर स्टडी करना या पढ़ाई करना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आपको दोनों काम करने चाहिए, आपको पढ़ाई भी करनी चाहिए और खेलना भी चाहिए। ठीक है, तो इसके आंसर में आप क्या लिखेंगे, इसके आंसर में आप यहाँ से देख कर लिख लीजिएगा अपनी नोटबुक में। फर्स्ट का आंसर आप लिखोगे आई लाइक बोथ। ठीक है, लाइक मतलब पसंद करना, आई मतलब मैं, मैं पसंद करता हूँ, बोथ मतलब दोनों, मैं दोनों पसंद करता हूँ, studying as well as playing, मुझे जितना पढ़ाई करना पसंद है उतना ही खेलना भी पसंद है, तो मैं पढ़ाई करना और खेलना दोनों ही पसंद करता हूँ। ओके, तो आप इसके लिए क्या आंसर करेंगे, I like both studying as well as playing. ठीक है, स्टडी कहते हैं पढ़ाई करने को, प्लेइंग मतलब खेलना, एज वेल एज लगाते हैं कि दोनों चीज़ आपको इक्वल इक्वल पसंद है। ठीक है, तो I like both, मुझे दोनों पसंद है। जितना स्टडी करना, जितना पढ़ाई करना पसंद है, उतना ही खेलना भी पसंद है। ओके, तो I like both studying as well as playing. Okay, तो इसको आप नोट डाउन कर लेना। सेकंड इज, सेकंड में आपसे क्या पूछा गया है, what will happen if you spend all of your time on playing and don't study. ठीक है, क्या होगा, what will happen का मतलब क्या होगा यदि आप खेलते रहेंगे पूरे समय। स्पेंड मतलब बिताना, ठीक है, स्पेंड का मतलब होता है बिताना। यदि आप अपने समय को, अपने पूरे समय को, all of your time, all of your time का मतलब पूरे समय को, अगर आप अपने पूरे समय को खेलने में व्यतीत करेंगे, प्लेइंग का मतलब खेलना, यदि आप अपने पूरे समय को खेलने में लगा देंगे और पढ़ाई नहीं करेंगे, डोंट स्टडी, ठीक है, और आप पढ़ाई नहीं करेंगे तो क्या होगा बताइए। अगर आप खेलते रहेंगे और पढ़ाई नहीं करेंगे तो क्या होगा कि आप अपनी क्लास में अनुत्तीर्ण हो जाएंगे। ठीक है, हैपन का मतलब होता है होना या फिर घटित होना। ठीक है, आप याद रखेंगे हैपन का मतलब होना या फिर घटित होना। इफ यू स्पेंड, स्पेंड का मतलब होता है बिताना। ठीक है, किसी चीज में खर्च करना, स्पेंड का मतलब खर्च करना, बिताना। तो यदि आप अपने पूरे समय को खेलने में बिता देंगे, खर्च कर देंगे, तो फिर और आप पढ़ाई नहीं करेंगे तो क्या होगा? ठीक है, तो क्या होगा, आप क्लास में अनुत्तीर्ण हो जाएंगे। ठीक है, तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे सेकंड का, if I spend all of my time, यदि मैं अपना पूरा समय ऑन प्लेइंग, यदि मैं अपना पूरा समय खेलने में लगा दूंगा, खेलने में खर्च कर दूंगा, स्पेंड का मतलब लगाना या खर्च करना होता है, आई मतलब मैं, इफ मतलब यदि, यदि मैं ऑल ऑफ माई टाइम का मतलब मेरा पूरा समय, ठीक है, यदि मैं मेरा पूरा समय खेलने में लगा दूंगा एंड डोंट स्टडी और पढ़ाई नहीं करूंगा, ठीक है, तो क्या होगा, I will fail in the exam, तो मैं एग्जाम में फेल हो जाऊंगा, एग्जाम में अनुत्तीर्ण हो जाऊंगा। ठीक है, तो इसका आंसर आप ऐसे लिख देंगे कि if I spend all of my time on playing and don't study, और मैं पढ़ाई नहीं करूंगा, पूरा समय खेलने में खर्च कर दूंगा, तो फिर मैं फेल हो जाऊंगा। I will fail in the exam, मैं एग्जाम में फेल हो जाऊंगा, अनुत्तीर्ण हो जाऊंगा। ठीक है, पढ़ाई नहीं करेंगे तो एग्जाम कैसे पास कर पाएंगे। ठीक है, चलिए let's start this story.
ठीक है, यहाँ पे एक आपको स्टोरी दी गई है, इसको स्टार्ट करते हैं। This is a story about a boy. यह कहानी एक बच्चे के बारे में है। ठीक है, दिस मतलब यह है, इज अ स्टोरी, स्टोरी कहते हैं कहानी को, ये कहानी है अबाउट मतलब बारे में। ठीक है, अबाउट का मतलब क्या होता है, बारे में। आ बॉय, ये कहानी एक बच्चे के बारे में है, एक लड़के के बारे में है। Who does not like to study at all, जिसे पढ़ाई करना पसंद नहीं था। ठीक है, हु यहाँ पर किसके लिए आया है, हु इस बॉय के लिए आया है, बच्चे के लिए आया है। जो यहाँ पर बॉय शब्द आया था ना, बॉय को आप बार बार नहीं लिखेंगे तो इसके लिए इन्होंने हु लिखा है। ठीक है, तो ये हु किसके लिए आया है, बॉय के लिए। डज नॉट लाइक, लाइक मतलब पसंद करना, नॉट मतलब नहीं, स्टडी कहते हैं पढ़ाई को, एट ऑल उसे पढ़ाई करना पसंद नहीं है। ठीक है, वो पढ़ाई करना पसंद नहीं करता था क्योंकि उसे पढ़ाई करना अच्छा नहीं लगता था। ठीक है, तो फिर उस, उस, उसको पढ़ाई करना तो बिल्कुल पसंद नहीं था, तो वो अपना पूरा समय इधर उधर घूम के खराब कर दिया करता था। ठीक है, एट ऑल का मतलब होता है बिल्कुल। ठीक है, आगे से याद रखेंगे, एट ऑल का मतलब होता है बिल्कुल, उसे पढ़ाई करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। ठीक है, वन डे एक दिन, वन मतलब एक दिन, डे कहते हैं दिन को, ही मीट्स सम क्रिएचर्स। ठीक है, एक दिन वो कुछ प्राणियों से मिला, मीट्स कहते हैं मिलने को, ही यहाँ पर इसी बॉय के लिए आया है, जो यहाँ पे बॉय आया था। ठीक है, ये बॉय ये बैठा है ना बच्चा, ठीक है, ये देखो ये बैठा पिक्चर में दिखाई दे रहा है, इस बॉय के लिए ही आया। ही मीट्स, मीट्स मतलब मिलना। ठीक है, सम मतलब कुछ, क्रिएचर्स कहते हैं प्राणियों को। ठीक है, एक दिन बुच वो कुछ क्रिएचर से मिला, कुछ प्राणियों से मिला। एंड देन ही चेंज्ड, और वो बदल गया। ठीक है, उसके बाद कुछ क्रिएचर से मिलने के बाद, कुछ प्राणियों से मिलने के बाद उसके, उसके जो बिहेवियर में कुछ चेंज आया, कुछ बदलाव आया। देन ही चेंज, वो परिवर्तित हुआ। चेंज का मतलब होता है परिवर्तित होना, बदलना। Why does he change himself, उसने अपने आप को क्यों बदला। वाई मतलब क्यों, डज ही चेंज, ही यहाँ पे किसके लिए आया है, बॉय के लिए। इस बच्चे ने अपने आप को क्यों बदला, हिमसेल्फ मतलब अपने आप को। ठीक है, इस बच्चे ने अपने आप को क्यों बदल लिया, चेंज मतलब बदलना, हिमसेल्फ अपने आप को। ठीक है, यहाँ पर ही आया है तो ही के लिए हिम का यूज हुआ है, ही इस लड़के के लिए आया है तो ही को हिमसेल्फ आया है अपने आप को। ठीक है, ही मतलब वो है और हिमसेल्फ उसने अपने आप को बदल लिया। लेट्स फाइंड आउट, चलो पता करते हैं कि ऐसा क्या हुआ था कि उस बच्चे ने अपने आप को चेंज किया। ठीक है, दिस इज आर रोहित, ये रोहित है, ये बच्चा आपको बैठा दिख रहा है ना पिक्चर में, इसका नाम क्या है, रोहित। दिस इज रोहित, ये रोहित है।
अब ये रोहित आपको नाम पता चल गया है। अब जहाँ पर भी ही आएगा मतलब आप समझ जाना इस रोहित के लिए ही आया है। ठीक है? तो यहाँ पर ही आया है, किसके लिए आया है? इस रोहित के लिए। He does not like his studies, उसे पढ़ाई करना पसंद नहीं है। ठीक है? ही डज नॉट लाइक, वो पसंद नहीं करता है, हिज स्टडीज, अपनी पढ़ाई को। ठीक है, वो अपनी पढ़ाई को पसंद नहीं करता है। कौन नहीं पसंद करता है? रोहित। ठीक है, ये बच्चा जो बैठा हुआ है। All of his friends go to school daily, उसके सभी दोस्त, उसके सभी मित्र रोज जाना स्कूल जाते हैं। ऑल मतलब सभी, ऑफ हिज फ्रेंड इसके सभी दोस्त। ठीक है, ऑल ऑफ हिज फ्रेंड का मतलब रोहित के सभी दोस्त, गो टू स्कूल, गो मतलब जाना, ठीक है, स्कूल वो विद्यालय जाते हैं, डेली मतलब रोजाना। But he doesn't go there, लेकिन जो रोहित है वो स्कूल नहीं जाता है। ठीक है, यहाँ पे देयर किसके लिए आया है? यहाँ देयर स्कूल के लिए आया है। ठीक है, डजेंट मतलब वो नहीं जाता है। ये डज नॉट का शॉर्ट फॉर्म इस तरह से लिखते हैं। ठीक है, डजेंट आप पूरा लिखेंगे तो डज नॉट भी लिख सकते हैं। ठीक है, बट का मतलब होता है लेकिन, लेकिन रोहित स्कूल नहीं जाता है। He wanders here and there, वो यहाँ वहाँ घूमता रहता है। ही किसके लिए है? रोहित के लिए। वंडर्स का मतलब होता है बिना काम के इधर उधर घूमते रहना। ठीक है, बिना किसी कारण, बिना किसी काम के यहाँ वहाँ घूमना। हियर और दियर का मतलब होता है, हियर का मतलब यहाँ, दियर का मतलब वहाँ। ठीक है, बिना काम के कहीं पर भी घूमते रहना। वन डे एक दिन, वन डे मतलब एक दिन, he goes to the garden near his home. एक दिन क्या होता है, वन डे मतलब एक दिन, ही गोज, ठीक है, वो जाता है टू गार्डन, गार्डन कहते हैं बगीचे को, एक दिन वो बगीचे में जाता है, नियर मतलब पास में, ठीक है, जो कि उसके घर के पास में है, हिज होम मतलब रोहित के घर के पास में, यहाँ पे हिज रोहित के लिए आया है। ठीक है, he finds no other children in the garden to play with, वहाँ पर उसे कोई भी उसके दोस्त नहीं मिलते हैं। ही फाइंड्स, ठीक है, he finds no other children, उसे वहाँ पर कोई भी बच्चे नहीं मिलते हैं। चिल्ड्रन कहते हैं बच्चों को, अदर मतलब दूसरे, नो मतलब नहीं, फाइंड मतलब मिलते हैं, उसे वहाँ पे दूसरे कोई बच्चे नहीं मिलते हैं। इन द गार्डन, ठीक है, बगीचे में उसे कोई भी बच्चे नहीं मिलते हैं जो कि उसके साथ खेल सकें। टू प्ले विद, ठीक है, प्ले मतलब खेलना, विद मतलब उसके साथ में। He sits on a bench, वो एक बेंच पर बैठ जाता है। ये आपको बेंच दिख रही है ना, ये इसके ऊपर रोहित बैठ गया है, ठीक है, ये बेंच है, वो एक वहाँ पे एक बेंच पे बैठ जाता है। Under the big banyan tree, एक बहुत बड़ा सा बरगद का पेड़ के नीचे ये बेंच पड़ी है, ये बरगद का पेड़ है, ठीक है, बरगद के नीचे, पेड़ के नीचे जो बेंच है उस पर वो बैठ, बैठ जाता है।
आफ्टर सम टाइम कुछ समय बाद, अंडर का मतलब होता है नीचे, ठीक है, बिग मतलब बड़ा सा, बनियान ट्री बोलते हैं बरगद के पेड़ को, ओके। आफ्टर सम टाइम कुछ समय बाद, ठीक है, आफ्टर सम टाइम का मतलब होता है कुछ समय बाद, ही नोटिस्ड वो ध्यान देता है, नोटिस मतलब ध्यान देना, ही नोटिस आ पीकॉक डांसिंग, एक पीकॉक, एक मोर नाचते हुए मोर पर उसका ध्यान जाता है। पीकॉक किसको बोलते हैं? मोर को। डांसिंग मतलब नाचना, ठीक है। तो एक उसका ध्यान किस पर जाता है? एक नाचते हुए मोर के ऊपर। ये देखो, ये मोर आपको दिख रहा है ना ये पिक्चर में, और ये रोहित है, ठीक है, ये रोहित यहाँ पे खड़ा हुआ है। नियर आ फ्लावर बेड, ठीक है, फ्लावर बेड किसको बोलते हैं? फ्लावर बेड बोलते हैं, फ्लावर बेड्स बोलते हैं फूलों के बिस्तर को, जहाँ पे फूलों का बगीचा होता है, जहाँ बहुत सारे फ्लावर्स होते हैं, बहुत सारे फूल होते हैं तरह तरह के, ठीक है। तो फ्लावर बेड का मतलब आप ध्यान रखिए कि फूलों का बिस्तर होता है, जहाँ पे बहुत सारे फूल ही फूल चारों तरफ दिखाई देते हैं, ठीक है। तो नियर द फ्लावर बेड्स, फूलों के बिस्तर के पास, फूलों के, के पास जहाँ बहुत सारे फूल थे। Rohit walks to the peacock, Rohit चलकर पीकॉक के पास जाता है, मोहित ये मोर के पास जाता है। वॉक से मतलब होता है चल के जाना, ठीक है, वॉक का मतलब होता है चल के जाना। टू पीकॉक के पास वो चल के जाता है। एंड से टू हिम, और उससे बोलता है, से मतलब कहना, ठीक है। टू हिम, हिम किसके लिए यहाँ पे आया है? पीकॉक के लिए। वो जाके पीकॉक को बोलता है, पीकॉक को वो कहता है, will you play with me, क्या आप मेरे साथ खेलेंगे, ठीक है। प्ले मतलब खेलना, विल मतलब क्या, ठीक है, क्या आप, यू का मतलब आप, विद मतलब साथ में, मी मतलब मेरे। तो रोहित पूछता है पिकॉक से, देखो खड़ा है ना रोहित, रोहित पिकॉक से पूछ रहा है कि क्या आप मेरे साथ खेलेंगे, will you play with me. Peacock says, peacock कहता है, द पिकॉक जो मोर है वो क्या कहता है, सेज मतलब कहना। The peacock says I am busy, peacock कहता है कि मैं व्यस्त हूँ। आई मतलब मैं, पिकॉक कह रहा है अपने लिए I am busy, busy का मतलब व्यस्त, ठीक है। तो पिकॉक कहता है कि मैं बिजी हूँ, मैं व्यस्त हूँ। I am dancing, मैं नाच रहा हूँ, ठीक है, डांसिंग कहते हैं नाचने को। वो कहता है कि मैं व्यस्त हूँ, मैं बिजी हूँ, मैं क्योंकि मैं डांस कर रहा हूँ, मैं नाच रहा हूँ। So I can not play with you, इसलिए, सो मतलब इसलिए, आई मतलब मैं, कैन नॉट, कैन का मतलब सकना, नॉट मतलब नहीं, प्ले विद यू इसलिए मैं आपके साथ नहीं खेल सकता, ठीक है, इसलिए मैं आपके साथ नहीं खेल सकता क्योंकि मैं डांस कर रहा हूँ, मैं नाच रहा हूँ।
देन फिर क्या होता है बाद में? देन मतलब फिर रोहित मीट्स अ डॉग, फिर रोहित एक डॉग से मिलता है, कुत्ते से मिलता है, ठीक है। मीट से मतलब मिलना, रोहित एक डॉग से मिलता है, कुत्ते से मिलता है, डॉग कहते हैं कुत्ते को। ही आस्क हिम, और वो उससे पूछता है, ही कौन है? रोहित। रोहित पूछता है, आस्क मतलब पूछना, हिम डॉग से वो पूछता है, यहाँ पे हिम डॉग के लिए आया है, ठीक है। तो रोहित डॉग से पूछता है, ही आस्क हिम, वो उससे पूछता है, will you play with me, क्या आप मेरे साथ खेलेंगे, ठीक है। प्ले मतलब खेलना, विद मतलब साथ में, मी मतलब मेरे, क्या आप मेरे साथ खेलेंगे। द डॉग सेज, डॉग कहता है, सेज मतलब कहना, डॉग कहते हैं कुत्ते को, तो डॉग कहता है आई एम बिजी, डॉग कहता है मैं व्यस्त हूँ, ठीक है, बिजी मतलब व्यस्त होना। डॉग कहता है, कुत्ता बोलता है कि मैं बिजी हूँ। I am looking after my master's house, ठीक है, कह रहा है कि मैं लुकिंग आफ्टर कर रहा हूँ। लुक आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करना, पूरा एक साथ आता है, ठीक है। तो डॉग क्या कहता है कि आई मतलब डॉग अपने लिए कहता है कि I am looking after, मैं देखभाल कर रहा हूँ। माई मतलब मेरे, मास्टर कहते हैं मालिक को, ठीक है। हाउस आप जानते हो घर को बोलते हैं, ठीक है। तो डॉग क्या कहता है कि मैं मेरे मालिक के घर की देखभाल करने में व्यस्त हूँ, बिजी हूँ, ठीक है। So I can not play with you, इसलिए मैं आपके साथ नहीं खेल सकता, ठीक है। सो मतलब इसलिए, आई मतलब मैं, कैन नॉट मतलब कैन का मतलब होता है सकना, नॉट मतलब नहीं, तो प्ले मतलब खेलना, विद मतलब साथ में, यू मतलब आपके, ठीक है, इसलिए मैं आपके साथ नहीं खेल सकता। He happens to see a parrots, फिर क्या होता है, फिर वो उस एक पैरेट को देखता है, एक पैरेट उसे दिखाई देता है, तोता दिखाई देता है, क्रो फिर वो कौए को देखता है, स्पैरो गौरैया को देखता है, ठीक है। पैरेट उसे देख दिखाई देता है, कौ और इस, हाँ, स्पैरो दिखाई देता है और क्रो, ठीक है। पैरेट आपको पता है तोते को बोलते हैं, क्रो बोलते हैं कौए को, ठीक है। स्पैरो बोलते हैं गौरैया, जो चिड़िया होती है ना छोटी सी गौरैया, उसको बोलते हैं। एंड हॉर्स, और वो घोड़े को देखता है, हॉर्स, ठीक है, और वो घोड़े को देखता है। फिर क्या होता है, हैपेंस का मतलब होता है होना या घटित होना, ठीक है। ही हैपेंस, फिर क्या होता है, टू सी, जब वो देखता है, सी मतलब देखना, एक पैरेट देखता है, parrot, crow, sparrow and horse को देखता है। ही आस्क दैम, वो उनसे पूछता है, आस्क मतलब पूछना, दैम मतलब उन सभी से, ये जितने भी उसने जानवर देखे हैं, पशु पक्षी देखे हैं, इन सबसे वो पूछता है। तो दैम इन सभी के लिए आया है। क्या पूछता है, द सेम क्वेश्चन, जो क्वेश्चन उसने डॉग से किया था, जो उसने स्पैरो, जो फिर उसने पिकॉक से किया था, वही क्वेश्चन, क्वेश्चन वो इन सबसे भी करता है। कहता है कि will you play with me, क्या आप लोग मेरे साथ खेलेंगे।
वी आर बिज़ी तो वो सभी क्या कहते हैं कि वी आर बिज़ी हम व्यस्त हैं, ठीक है? अब ये सभी आ गए हैं, इतने सारे हो गए हैं। जब ज़्यादा लोग होते हैं साथ में तो वी का यूज़ करते हैं डब्ल्यू ई वी का, ठीक है? तो और वी के साथ आर यूज़ होता है तो वी आर बिज़ी वो कहते हैं कि वी आर बिज़ी हम लोग व्यस्त हैं, बिज़ी हैं। We have many things to do हमारे पास करने के लिए बहुत सारे काम है, ठीक है? वी हैव मैनी मतलब बहुत सारे हैव मतलब हैं, मेरे पास बहुत सारे थिंग्स कहते हैं काम चीज़ों को, ठीक है? डू मतलब करने के लिए तो वो कहते हैं कि मेरे पास करने के लिए, हमारे पास करने के लिए बहुत सारे कार्य हैं। We can not play with you मैं आपके साथ, हम लोग आपके साथ नहीं खेल सकते। वी मतलब हम can not play with you आपके साथ नहीं खेल सकते। दे रिप्लाई वो सभी आंसर करते हैं, वो सभी रिप्लाई करते हैं, ठीक है? This has a great impact on Rohit, ठीक है? इन सभी बातों ने दिस मतलब ये सभी जो घटनाएँ घटी थी, इन्होंने रोहित के ऊपर ग्रेट इम्पैक्ट डाला। ग्रेट मतलब बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कहते हैं प्रभाव को, ठीक है? इन बातों ने रोहित को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया, ठीक है? ग्रेट मतलब बहुत, अब आप याद रखें ग्रेट का मतलब बहुत ज़्यादा और इम्पैक्ट कहते हैं प्रभाव डालना, ठीक है? तो ये जितनी भी घटनाएँ ऊपर घटी थी, जितनी भी बातें हुई रोहित के साथ, इन सभी बातों से रोहित के, रोहित में बहुत सारा उसे, इन सारी बातों ने रोहित को प्रभावित किया था, ठीक है? तो रोहित पर इनका बहुत बड़ा प्रभाव हुआ था। ही सेज टू हिमसेल्फ वो अपने आप से कहता है। ही किसके लिए है? रोहित के लिए। सेज मतलब कहना टू हिमसेल्फ हिमसेल्फ कहते हैं अपने आप से, ठीक है? रोहित अपने आप से कहता है ही सेज हिमसेल्फ वह अपने आप से कहता है all of them are busy वो कहता है कि सभी लोग बिज़ी हैं, सभी लोग व्यस्त हैं ऑल ऑफ़ देम ठीक है? ऑल ऑफ़ देम का मतलब सभी लोग आर बिज़ी सभी लोग व्यस्त हैं। दे आर डूइंग समथिंग वो सभी कुछ ना कुछ कर रहे हैं, सबके पास कुछ ना कुछ करने के लिए है। डूइंग मतलब करना दे मतलब सभी लोग समथिंग मतलब कुछ भी, ठीक है? वो सभी कुछ ना कुछ कर रहे हैं, सभी लोग बिज़ी हैं। It is only I who am not working केवल वह मैं ही हूँ। ही इज़ ओनली मतलब he is it is only I वो कहता है ओनली मतलब केवल, वो केवल मैं ही हूँ। आई मतलब मेरे लिए आया है यार, रोहित अपने लिए कहता है कि वो मैं ही हूँ। हु हु भी यहाँ पर रोहित के लिए आया है। हु एम नॉट वर्किंग केवल मेरे पास ही कोई काम नहीं है, केवल मैं ही कोई कार्य नहीं कर रहा हूँ, बाकी सभी लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं, सभी लोग व्यस्त हैं। नाउ अब नाउ का मतलब अब I will also do my work and keep myself busy ठीक है? अब रोहित अपने आप से कहता है कि नाउ अब I will also do my work अब मैं भी अपना कार्य करूँगा, ठीक है? आल्सो कहते हैं भी डू मतलब करना माई वर्क मेरा कार्य, ठीक है? तो रोहित अपने आप से कहता है, अब मैं भी अपना कार्य करूँगा and keep myself busy और मैं अपने आप को व्यस्त रखूँगा। कीप मतलब रखना, ठीक है? My self अपने आप को बिज़ी कहते हैं व्यस्त को, ठीक है? अब वो कहता है कि मैं भी अपने आप को व्यस्त रखूँगा और मैं भी अपना काम करूँगा। I will give up my laziness. Laziness किसको बोलते हैं? लेजीनेस का मतलब होता है आलस, ठीक है? तो वो कहता है गिव अप का मतलब होता है त्यागना, ठीक है? तो वो कहता है अब मैं अपनी लेजीनेस को, अपने अपने आलस्य को त्यागूँगा। आई मतलब मैं विल गिव अप मैं छोड़ दूँगा। गिव अप करना कहते हैं छोड़ देना, त्याग देना। माई मतलब मेरे, लेजीनेस कहते हैं आलस को, ठीक है? तो रोहित कहता है मैं भी अपने आलस को त्याग दूँगा और मैं अपने आप को बिज़ी रखूँगा, मैं अपना कार्य करूँगा, ठीक है? ही रिटर्न्स होम, वो अपने घर वापस जाता है, ठीक है? रिटर्न्स मतलब वापस जाना, ठीक है? रिटर्न्स का मतलब क्या है? वापस जाना। होम कहते हैं घर को, ही है रोहित के लिए, तो रोहित जो है तो अपने घर वापस जाता है। ही रिटर्न्स होम, वो घर वापस जाता है। एंड डिसाइड, और वो निर्णय लेता है। डिसाइड कहते हैं निर्णय करना, फैसला करना, ठीक है? वो डिसाइड करता है to go to school daily. क्या वो निर्णय लेता है कि वो रोजाना स्कूल जाया करेगा, ठीक है? डेली का मतलब रोजाना। वो ऐसा फैसला करता है कि वो अब डेली स्कूल जाएगा, वो रोजाना स्कूल जाया करेगा। गो मतलब जाना। He starts studying attentively and complete his homework also. और वो कहता है ही स्टार्ट्स, और उसने शुरू कर दी, ठीक है? स्टार्ट कहते हैं शुरू करना। स्टडिंग, उसने अपनी पढ़ाई शुरू कर दी। अटेंटिवली, अटेंटिवली का मतलब होता है ध्यानपूर्वक, सावधानी पूर्वक, ठीक है? उसने अपनी पढ़ाई को सावधानी पूर्वक स्टार्ट कर दिया, शुरू कर दिया। एंड कंप्लीट्स हिज होमवर्क, और उसने अपना गृह कार्य भी पूरा किया। कंप्लीट कहते हैं पूरा करना, होमवर्क कहते हैं गृह कार्य को, हिज मतलब अपना, और उसने अपना गृह कार्य भी पूरा किया। He learns his lesson regularly, ठीक है? रेगुलरली का मतलब होता है नियमित रूप से, ठीक है? रेगुलरली का मतलब नियमित रूप से। लेसन कहते हैं पाठ को, लर्न मतलब याद करना, ठीक है? तो वो अपना पाठ भी नियमित रूप से याद करने लगा। इन द इवनिंग, और शाम को, इवनिंग कहते हैं शाम के टाइम को। In the evening he goes to the playground, ठीक है, वो शाम को प्लेग्राउंड में जाता है, खेल के मैदान में जाता है, ठीक है। And finds his friends there, और वो वहाँ पर अपने दोस्तों को देखता है। फाइंड्स मतलब वहाँ उसके दोस्त मिलते हैं। हर हिज फ्रेंड्स, फ्रेंड्स कहते हैं दोस्तों को, देयर मतलब वहाँ पे जब वो प्लेग्राउंड में जाता है कि मैदान में, खेल के मैदान में जाता है, तो वहाँ वो देखता है कि वहाँ पर उसके दोस्त भी खेलने के लिए आए हुए हैं, क्योंकि वो पहले सुबह सुबह चला गया था, तो सुबह तो सारे बच्चे स्कूल गए हुए थे और अब वो अपना सारा काम खत्म करके शाम को खेलने गया है, तो उसे वहाँ पर अपने दोस्त भी मिले हैं प्लेग्राउंड में, खेल के मैदान में। He plays with them for about an hours, ठीक है। ही प्लेज वो खेलता है, प्ले मतलब खेलना, ही खेलता है वह, ही मतलब वह किसके लिए, रोहित के लिए, विद मतलब साथ में, दैम मतलब उनके, यहाँ दैम किसके लिए आया है, रोहित के दोस्तों के लिए, ठीक है। फॉर अबाउट एन आवर्स, लगभग एक घंटा, ठीक है, लगभग अबाउट कहते हैं लगभग, ठीक है, वो लगभग एक घंटा अपने दोस्तों के साथ खेलता है। आवर्स में एच साइलेंट होता है, आप ध्यान रखोगे, ठीक है, आर, जो एच होता है आवर्स में साइलेंट होता है। आफ्टर रिटर्निंग होम, और घर वापस आने के बाद, आफ्टर मतलब बाद में, रिटर्निंग मतलब वापस आना, होम कहते हैं घर को, घर वापस आने के बाद ही टेक्स हिज डिनर, वो अपना रात का खाना लेता है। टेक्स मतलब खाना खाना या लेना, ही मतलब वह है, हिज डिनर, डिनर कहते हैं रात के खाने को। वह वहाँ से पार्क से जब वापस आता है प्लेग्राउंड से तो अपना खाना खाता है, रात का डिनर लेता है। एंड देन रिवाइज, और वो याद करता है, ठीक है, रिवाइज कहते हैं याद करने को, दोहराने को, रिवाइज करना, दोहराना। What he studied at school, वो क्या दोहराता है कि उसने स्कूल में क्या पढ़ाई की थी। स्टडीड कहते हैं पढ़ाई करने को, ये पास्ट फॉर्म हो गया, इसका पास्ट फॉर्म, स्टडी का पास्ट फॉर्म स्टडीड हो जाएगा, ठीक है। तो उसने स्कूल में क्या पढ़ाई की थी इस बात को वो दोहराता है, याद करता है, ठीक है। With his change, with this change, with मतलब साथ में, दिस मतलब यह, चेंज परिवर्तन, चेंज कहते हैं परिवर्तन को, इन हिज बिहेवियर, उसके व्यवहार में, उसके बिहेवियर कहते हैं व्यवहार को, ठीक है, उसके व्यवहार में इस तरह का परिवर्तन आ गया है। With this change in his behaviour, उसके बिहेवियर में, उसके व्यवहार में इस तरह का चेंज देखकर, he is now liked by everyone, ठीक है, जब उसके व्यवहार में इतना सारा परिवर्तन आ गया है कि वो टाइम से स्कूल जाने लगा है, टाइम से अपनी पढ़ाई करने लगा है, अपने पाठ को याद करने लगा है, ठीक है, और टाइम से वो सारे काम करने लगा है, तो इन सारे चेंजेस को देखकर, इन सारे परिवर्तन को देखकर, ही इज नाउ लाइक्ड, अब वो पसंद किया जाने लगा है। नाउ लाइक्ड मतलब वो पसंद किया जाने लगा है बाय किसके द्वारा? एवरीवन बाय मतलब द्वारा एवरीवन कहते हैं हर एक के द्वारा, ठीक है? अब रोहित को सभी लोग पसंद करने लगे हैं। अब रोहित सभी को अच्छा लगने लगा है क्योंकि वो अच्छा बच्चा अब बन गया है, क्योंकि वो समय पर अब सारे काम अपने करने लगा है, समय पे स्कूल जाता है, समय पे पढ़ाई करता है है ना? His teacher praise him for his punctuality और जो उसके टीचर हैं, उसके अध्यापक हैं, वो उसकी प्रशंसा करते हैं। प्रेज कहते हैं प्रशंसा करना, ठीक है? प्रेज का मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना। तो उसके अध्यापक उसकी प्रशंसा करते हैं। किस लिए करते हैं? हिम फॉर हिज पंचुअलिटी उसकी पंचुअलिटी के लिए कि वो सारे काम समय पे करता है, ठीक है? वो अब समय का पाबंद हो गया है। And his parents feel proud of him और उसके जो माता पिता हैं हिज पेरेंट्स हिज पेरेंट्स को कहते हैं माता पिता को, ठीक है? पेरेंट्स माता पिता को बोलते हैं। फील मतलब महसूस करने लगे हैं। प्राउड का मतलब होता है गर्व, ठीक है? तो अब उसके जो माता पिता हैं वो भी उस पर प्राउड फील करने लगे हैं। उसके माता पिता को भी अब रोहित पर गर्व होने लगा है, क्योंकि वो अब अच्छा बच्चा बन गया है, ठीक है? तो इस कहानी से हमने क्या सीखा कि हमें भी अपने सारे कार्य समय पर करने चाहिए, ठीक है? हमें समय पर उठना चाहिए, समय से स्कूल जाना चाहिए और समय से अपना होमवर्क करना चाहिए और समय से पढ़ाई करनी चाहिए, ठीक है? और समय से हमें खेलना चाहिए। चलिए, अब यहाँ पर आपकी ग्लोसरी दी गई है, हार्ड वर्ड दिए गए हैं जो आपको लर्न करने हैं, ठीक है? तो फर्स्ट में आपको क्या दिया गया है? वंडर। वंडर का मतलब होता है इधर उधर घूमना, ठीक है? वंडर का मतलब क्या है? इधर उधर घूमना। टू वॉक स्लोली, ठीक है? वॉक मतलब चलना, स्लोली मतलब धीरे धीरे, धीरे धीरे चलना। ऑफन विदाउट एनी पर्पज, बिना किसी कारण, बिना किसी कार्य के बेकार में ऐसे ही इधर उधर चलना, धीरे धीरे घूमना, ठीक है? इधर उधर घूमने को कहते हैं वंडर। ओके, सेंटेंस आप ऐसे बना सकते हैं, to walk slowly often without any purpose, बिना किसी काम के इधर उधर घूमना। नेक्स्ट है इम्पैक्ट। इम्पैक्ट का मतलब होता है असर, ठीक है? रोहित पर असर हुआ था ना जब सभी क्रिएचर ने बोल दिया था कि मैं बिजी हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है तुम्हारे साथ खेलने के लिए, है ना? तभी तो रोहित परिवर्तित हुआ था, उसने अपने आप को बदला था। तो इम्पैक्ट का मतलब होता है असर होना। ओके, इम्पैक्ट आप पावरफुल इफेक्ट, ठीक है, गहराई से किसी काम, किसी चीज का असर हो जाना। स्पेलिंग आप याद रखेंगे I M P A C T, impact, ठीक है। इन सब की स्पेलिंग आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। इम्पैक्ट का मतलब असर होता है, आप पावरफुल इफेक्ट।
गिव अप, गिव अप का मतलब क्या होता है? त्याग देना, ठीक है। गिव अप का मतलब होता है त्यागना, टू स्टॉप डूइंग या ओइंग समथिंग, ठीक है। किसी काम को करना बंद कर देना, किसी चीज को त्याग देना। लेजीनेस, लेजीनेस का मतलब होता है आलस्य, ठीक है। लेजीनेस किसको बोलते हैं? आलस्य को। The quality of being unwilling to work, ठीक है। ऐसी, ऐसी कोई आदत जिस, जो कि आपके अंदर आलस्य पैदा करती हो, आपका कुछ करने का मन ही ना करता हो, तो ऐसी क्वालिटी क्या कहते हैं? लेजीनेस, ठीक है। जहाँ आप कोई भी काम समय पर ना करें, और आलस्य करना बहुत ही गंदी बात होती है, हमें आलस्य को नहीं करना चाहिए, हमें आलस्य त्याग देना चाहिए, ठीक है। तो लेजीनेस का मतलब होता है आलस, quality of being unwilling to work, किसी काम को ठीक से ना करना। डिसाइड, डिसाइड का मतलब होता है निर्णय लेना, ठीक है। डिसाइड का मतलब क्या है? निर्णय लेना। टू थिंक केयरफुली, सावधानी पूर्वक किसी चीज को सोचना। And choose what to do, ठीक है, और वो, वो चूज करना जो कि बिल्कुल सही हो, उस चीज को चुनना जो सही हो, ठीक है। टू थिंक केयरफुली का मतलब है सावधानी से सोचना, चूज मतलब चुनना, व्हाट टू डू क्या करना है आपको, वो आप ठीक से उसी को उसका निर्णय ले, निर्णय लेने को कहते हैं डिसाइड, ठीक है। अटेंटिवली, अटेंटिवली का मतलब होता है ध्यानपूर्वक, ठीक है। केयरफुली, केयरफुली का मतलब ही ध्यानपूर्वक होता है। रिवाइज, रिवाइज का मतलब क्या है? दोहराना, ठीक है। रिवाइज मतलब दोहराना, to study again something you have already learned, उस चीज को दोबारा से पढ़ना जिसे आप पहले से पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो रिवाइज मतलब दोहराना। पंचुअलिटी, पंचुअलिटी का मतलब होता है समय पालन करना, समय का पाबंद होना, ठीक है। The habit of not getting late, ऐसी एक ऐसी आदत जबकि आप लेट ना हो, देर ना करें आप, ठीक है। जैसे कि हमें समय पर स्कूल जाना चाहिए, ठीक है। पंचुअल बच्चे क्या होते हैं? वो समय पे स्कूल जाते हैं, समय पे अपना सारा कार्य करते हैं, ठीक है। तो पंचुअलिटी होती है समय का पाबंद होना, समय का पालन करना, समय से अपने सारे कार्य करना, ठीक है। तो चलिए ये वाली आपका ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम सेकंड पार्ट में इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर और एक्टिविटी करेंगे, ठीक है। क्योंकि एक ही एक ही वीडियो कम में बनाने से बहुत बड़ा हो जाता है वीडियो, ठीक है। तो ऑलरेडी आधे घंटे से ज़्यादा का हो चुका है, तो आप पहले इस वाले वीडियो को देख लेना, उसके बाद आप इसके क्वेश्चन आंसर एक्टिविटी में देखिएगा सेकंड पार्ट में, ठीक है। ये आपका फर्स्ट पार्ट है। Thank you all of you, thank you for watching.